कि रिमिश्कार आप देखरें निक्सन स्वीचुल आपके साथ मैं हूँ इना सरातन धर में गाय को पवित्र जीव के रूप में मानता दी गई है माना जाता है कि गाय में तेतिस कोटी देवी देपताओं का वास होता है जिस जगह पर मकान बन रहा हो गया वहां पर गाय का दूद सेहत के लिए अम्रित समान माना गया है गायों की सेवा करने और उसे रोजाना रोटी कि लाने से कुंड़ी के सारे दोश दूर हो जाते हैं आज हम गाय से जुड़े ऐसे ही चार बड़े लाबों के बारे में आपको बताएंगे और आपको परिचित करवाइ आए जानते हैं कि वह क्या लाब है अगर किसी रेक्ति को नजर दोश के समश्या हो तो गाय की पूछ से उसे दूर किया जा सकता है विश्नु पुरान में भी इसके बारे में बताया क्या है इस घ्रंथ के मुताबिक जब पूद्णा ने भावान चिक्रिश्न को स्तंपान क लिए और नंद बाबा ने गाये के पूच घुमा कर उनकी नजर उताई थी जो दंपत्ति संतान के सुख बलकी जड़त होते हैं कि कहते हैं कि जिस इस्तान पर बटकर साइस लेती है वहां का वातावर्ण अपने आप शुद होता है चला जाता है वह अपने आसपास के इस कर उसे रहने लाइक बना देती है महाभारत के अनुशाशन पर में इसका विस्कार से उले किया गया है कि अगर आप किसी नौकरी के इंटर्वी या फिर रहने किसी शुब कारे से बाहर जा रहे हो और अचानक आपको किसी गाय के रंभाने के आवास वाही दे जाए तो समझ आपको उसकारे में सफलता मिलने वाली है गया का रंभाना सुफारे के बूर होने का संकेत देता है अगर आपको हमारे अचान के तची रहे हो तो कमेंट कर दो जरू बता है वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और हमारे आने वाले वीडियो इसके बिट पाने के चैनल के सब्सक्राइब करें साथ ही बड़ा आपको लबाना ना भूले